नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की पैरासिप टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, पैरासिप टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और पैरासिप टैबलेट की वज़ज से क्या साइड इफेक् और यहा भी discuss करेंगे कि पैरासिप टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में पैरासिप टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। पैरासिप टैबलेट का उप्योग मुख्य रूप से बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। पैरासिप एक ब्रैंड नेम है। पैरासिप टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन पैरासिट आमोल होता है। पैरासिप टैबलेट 500 mg और 650 mg की स्ट्रेंट में अवेलेबल है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि पैरासिप टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे पैरासिप टैबलेट दर्द और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में पैरासिप टैबलेट की वजह से कोई अब हम दिसक्स करेंगे कि Perasip Tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है पैरासay Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जासकता है बुखार होने पर बारा बर्श से लेकर अठारा बर्श के बच्चों को डॉक्तर पैरासिप 500 mg टैबलेट को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सलाह देते हैं और 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर पैरासिप 650 mg टैबलेट को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सलाह देते हैं लेकिन पेरासिप टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको पेरासिप टैबलेट को लेने से पहले दॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि पेरासिप टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में पेरासिप टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में पैरासिप टैबलेट की खुराग घटानी पड़ सकती है, लगातार दस दिन से अधिक पैरासिप टैबलेट को लेना रेक्मेंडे नहीं है, इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना पैरासिप टैबलेट को लगातार दस दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी पैरासिप टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका पैरासिप टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।